हेलो स्टूडेंट तो second derivative test पे और कुछ एग्जांपल्स देखते हैं हम। देखिए page number 90 text book पे स्टेट बोर्ड के ये एग्जांपल है स्टूडेंट एक फोर्टीन नंबर का find the largest size of a rectangle that can be inscribed in a semi circle of radius one unit ये ध्यान में रखना है कि रेडियस कितना देखे है सेमी सर्कल का one unit so that two vertices lie on the diameter तो एक हम यहाँ पे पहले ज्योमेट्री निकाल लेते कि एक सेमी सर्कल निकाला है। उन्होंने क्या पूछा है क्वेश्चन में देखिए कि इस सेमी सर्कल के अंदर एक अगर रेक्टेंगल इंस्क्राइब्ड करते हैं तो हमें वो लार्जेस्ट साइज़ का जो रेक्टेंगल है वो इंस्क्राइब्ड करना है यहाँ पे। मतलब एरिया ऑफ़ रेक्टेंगल होगा वो उसको हमें मैक्सिमम शो करना होगा बाय second derivative test तो ये रेक्टेंगल जो हमने लिया है उसके दो वर्टाइसेस डायमीटर के ऊपर आने चाहिए, वो यहाँ पे गिवन है। So that two vertices lie on the diameter देखिए डायमीटर के ऊपर आ गया। ठीक है? अगर ओ को हम सेंटर कंसिडर करते हैं सर्कल का तो ओ को अगर हम बी को ज्वाइन कर देते हैं तो ये ओ बी जो होगा वो रेडियस होगा, जिसकी value is equal to one होगी। है ना स्टूडेंट तो ये गिवन ही है कि radius of the radius given है यहाँ पे r is equal to one unit distance okay अब देखें कि इस <clears throat> rectangle की जो लेंथ होगी स्टूडेंट वो अगर हम x consider करते हैं तो ये O से लेके C तक मतलब ये यहाँ देखिए डी ओ और ओ सी ये दोनों इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएँगे तो इतना जो डिस्टेंस होगा वो x बाय टू होगा। और यहाँ पे जो हाइट या तो आप ऐसे भी बोल सकते हो कि breadth of the rectangle is equal to h लेते हैं हम, ठीक है? तो ये रेडियस था स्टूडेंट जो वन गिवन है ऑलरेडी ये वाला एक्स हमने कंसिडर किया है side of length of a rectangle उसका हाफ़ हो जाएगा यहाँ पे एक्स बाय टू और ये जो होगा वो ब्रेड्थ ऑफ़ अ रेक्टेंगल होगा बट ब्रेड्थ कितनी है स्टूडेंट यहाँ पे? एच हम बी भी लिख सकते हैं यहाँ पे, कुछ दिक्कत नहीं है ओके तो अब हम यहाँ पे अगर राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम अगर अप्लाई करते हैं तो r square is equal to x by two का whole square plus h square हो जाएगा स्टूडेंट ठीक है? बाय पाइथागोरस थ्योरम तो यहाँ पे हम क्या करते देखिए, इसको ओपन कर देते हैं तो एक्स स्क्वायर बाय फोर हो जाएगा एच स्क्वायर तो हमें यहाँ पे एक्स की value in terms of h निकालनी है बट are की वैल्यू यहाँ पे गिवन थी स्टूडेंट वन है ना? तो यहाँ पे अगर हम वन लिख देते हैं और हमें यहाँ पे अगर एक्स की value in terms of h निकालनी है तो इस एच स्क्वायर को यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे तो वन माइनस एच स्क्वायर हो जाएगा स्टूडेंट और फोर को यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे तो x square is equal to हो जाएगा one minus h square multiplied by four तो ये वाला इक्वेशन एक मिल जाएगा, ठीक है स्टूडेंट तो ये हो गया एक रिलेशन एक्स का और एच का। ओके सो ये रिलेशन निकालने के बाद देखिए, जब हम एरिया ऑफ़ रेक्टेंगल ले रहे स्टूडेंट तो area of rectangle is equal to क्या हो जाएगा? लेंथ मल्टीप्लाइड बाय ब्रेड्थ तो एक्स मल्टीप्लाइड बाय एच होगा, ठीक है? तो area of rectangle is equal to x into h दोनों तरफ़ हम स्क्वायर करते हैं। स्क्वायर करने का एक रीज़न है स्टूडेंट कि यहाँ पे एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमने यहाँ पे लिखी हुई है तो वैल्यू हम यहाँ पे डायरेक्ट पुट कर सकते हैं ओके सो हमने यहाँ पे एक्स स्क्वायर की value four into one minus h square यहाँ पे सब्सिट्यूट कर दी, ठीक है? इसको एच स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देते हैं स्टूडेंट तो one into h square is equal to h square h square into h square is equal to h to the power four.
ठीक है, अब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे student with respect to h okay इसको हमने डिफ्रेंशिएट किया विथ रिस्पेक्ट टू एच तो डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंशिएशन क्या होगा ए स्क्वायर का? तो twice a into d a by d h okay मतलब यहाँ पे ये कंपोजिट टाइप का फ़ंक्शन है तो ट्वाइस ए होगा और फिर से ए का डेरिवेटिव होगा d a by d h तो यहाँ पे देखिए फोर तो बाहर रहा एच स्क्वायर का डेरिवेटिव हो जाएगा ट्वाइस एच और h to the power four का हो जाएगा फोर एच क्यूब ओके तो यहाँ पे हमने ये जो ट्वाइस ए होगा स्टूडेंट इसको अगर हमने डिनोमिनेटर में शिफ्ट कर दिया तो ये टू फोर के साथ टू टाइम्स कैंसिल होगा और ये ए डिनोमिनेटर में रहेगा। बट हमें पता है कि अगर इसको मैक्सिमाइज करना है एरिया को तो उसकी वैल्यू हमें फ़र्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की जीरो लेनी होगी। तो अगर हम जीरो लेते हैं तो ये कंप्लीट क्वांटिटी जो होगी राइट हैंड साइड की, वो इज इक्वल टू जीरो होगी। ए और टू को अगर यहाँ पे शिफ्ट कर देते हो तो जीरो के साथ वो मल्टीप्लाई हो जाएगा और फिर से वो जीरो बन जाएगा, ठीक है? मतलब ये जो ब्रैकेट होगा इज इक्वल टू जीरो होगा, ठीक है? तो यहाँ से अगर हम एच कॉमन ले लेते हैं स्टूडेंट या ट्वाइस एच कॉमन ले लेते हैं ट्वाइस एच कॉमन लेने के बाद यहाँ पे बचेगा स्टूडेंट वन यहाँ से ट्वाइस एच कॉमन निकालने के बाद टू और यहाँ से एक एच बचेगा मतलब टू एच स्क्वायर बचेगा। ओके ट्वाइस एच हमने कॉमन निकाला तो टू बच गया एच कॉमन निकाला तो एच स्क्वायर बच गया, ठीक है? So twice h is equal to zero हो जाएगा या तो ये second bracket is equal to zero हो जाएगा स्टूडेंट तो इसका मतलब h is equal to zero हो जाएगा। बट अब देखिए कि इस ट्वाइस एच स्क्वायर को अगर हम यहाँ पे शिफ्ट कर देते हैं तो ट्वाइस एच स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा मतलब इज इक्वल टू वन है तो two h square is equal to one मिल गया। तो एच स्क्वायर की वैल्यू क्या मिल गई हमें यहाँ पे? वन बाय टू मिल गई। और एच की वैल्यू यहाँ पे हम लिखते हैं one by root two. Actually ये प्लस माइनस होता है but h is not equals to minus one by root two क्योंकि वो साइड ऑफ़ अ या तो ब्रेड्थ ऑफ़ अ रेक्टेंगल थी स्टूडेंट ओके सो ये ब्रेड्थ ऑफ़ अ रेक्टेंगल होने की वजह से हम यहाँ पे इसकी वैल्यू जो है वो पॉजिटिव कंसिडर करते हैं और एच की वैल्यू हम जीरो भी नहीं ले सकते क्योंकि अगर ये जीरो बन गया तो ये पूरा का पूरा रेक्टेंगल इस डायमीटर के ऊपर आ जाएगा और उसका कुछ एरिया ही नहीं होगा, वो जीरो एरिया बन जाएगा, ठीक है? तो हम यहाँ पे एच की value one by root two consider करते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये जो रिलेशन हमने यहाँ पे निकाला था x square is equal to four times one minus h square उस रिलेशन में हम एच की value one by root two substitute कर देते हैं student one by root two substitute करने के बाद क्या होगा, इसको सॉल्व करेंगे सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंप्लीफाई करने के बाद हमें यहाँ पे एक्स की value plus minus root two मिलती है एक्चुअली बट हम यहाँ पे सिर्फ रूट टू लेंगे। रूट टू इसलिए लेंगे कि ये फिर से x length of a rectangle था, वो नेगेटिव कभी नहीं होगा, इसलिए एक्स की वैल्यू रूट टू लेते हैं। तो हाइट हमें यहाँ पे मिलती है वन बाय रूट टू और एक्स मिलता है रूट टू। तो यहाँ पे ये डायमेंशन हो गए student, x is equal to root two और h is equal to one by root two, यही हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना था। Okay, find the largest size of a rectangle that can be inscribed. तो largest size of a rectangle that can be inscribed in the semicircle so that the two vertices lie on the diameter. तो हमें यहाँ पे x और h की वैल्यू ये मिल गई। ओके स्टूडेंट, उसके बाद देखिए एक एग्जाम्पल, An open cylindrical tank whose base is a circle is to be constructed of metal sheet so as to contain a volume of pi a cube cubic centimeter of water. Find the dimensions so that sheet required is minimum. Okay, तो यहाँ पे कोई शीट आपको देखे, उससे हमें अगर एक सिलेंडर टाइप का एक बनाना है, बट उसका जो टॉप होगा वो ओपन करना है स्टूडेंट, ठीक है, ओपन रखना है। जब हम कोई शीट से अगर कोई ड्रम बनाते हैं या कोई भी एक जो चीज़ बनाते हैं तो हमें वहाँ पे उसका सरफेस एरिया निकालना होता है, क्योंकि जो भी शीट लगती है उससे क्या बनता है, वो एक ड्रम जो भी कुछ सिलेंडर है वो बनता है, तो उसका हमें सरफेस एरिया निकालना होता है। तो वो जो है वो रिक्वायर्ड क्या करना है यहाँ पे, मिनिमाइज करना है। ओके, सो देखिए यहाँ पे अगर हम कोई एक शीट से अगर एक ड्रम बनाते हैं जिसका टॉप ओपन हो, क्योंकि यहाँ पे ओपन सिलेंड्रिकल टैंक बोला है, है ना, ये गौर करना है सिर्फ यहाँ पे हमें। तो ये बेस में एक सर, सर्कुलर बेस रहेगा ये शीट का, ये वाला कर्ड वाला भी रहेगा, है ना, ये वाला कर्ड वाला भी रहेगा, ये कर्ड वाला भी रहेगा, सिर्फ यहाँ पे ये जो ऊपर वाला पार्ट है वो ओपन रहेगा, है ना, ऊपर वाला पोर्शन ओपन रहेगा। ओके स्टूडेंट, तो अब हम क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे अगर एच इसकी हाइट कंसीडर करते हैं और r is equal to radius of a base लेते हैं, तो volume of a cylinder is equal to pi r square h, ये वाला फार्मूला है स्टूडेंट। और उसके बाद सरफेस एरिया जो होगा स्टूडेंट, सरफेस एरिया मतलब पहले तो कर्ड सरफेस लेंगे, कर्ड सरफेस का एरिया क्या होता है, टू पाई आर एच, ये तो फार्मूला स्टैंडर्ड फार्मूला है। उसके बाद जब भी हम सिलेंडर का कर्ड सरफेस लेते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे two times pi r square ऐसे फार्मूला होता है, है ना। तो यहाँ पे हम टू इसलिए नहीं ले रहे कि, क्योंकि इसका ऊपर वाला पोर्शन जो वो ओपन है, तो सिर्फ नीचे वाला बेस है, तो बेस क्या दिख रहा है आपको, सर्कल दिख रहा है, तो सर्कल का क्या होता है एरिया, पाई आर स्क्वायर होता है, और कर्व सरफेस का टू पाई आर एच। तो इस इक्वेशन को अगर हम डिफ्रेंशिएट कर दे विथ रिस्पेक्ट टू are, तो ये हो जाता है D S by D R. Okay, तो यहाँ पे आर का डिफ्रेंशिएशन अगर लेते हैं हम विथ रिस्पेक्ट टू are तो ये वन हो जाएगा और ये two pi h as it is रहेगा। यहाँ पे पाई कांस्टेंट था स्टूडेंट, आर स्क्वायर का डेरिवेटिव हो जाएगा ट्वाइस आर. ओके, बट हमें यहाँ पे सरफेस एरिया जो है वो मिनिमम दिखाना है, इसलिए फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जीरो लेना है, मतलब हमें फॉर एक्सट्रीमम वैल्यूज हमें ये वाली कंडीशन ली है। Okay, for second derivative test. तो यहाँ से हमें ये वाली term is equal to zero मिलती है, जबकि यहाँ पे टू पाई और टू पाई कॉमन दिख रहा है, तो हम पूरे इक्वेशन में से टू पाई अगर ड्रॉप कर दे तो हमें h plus r is equal to zero मिलता है। बट यहाँ पे देखिए अगर h is equal to r को अगर हम यहाँ पे शिफ्ट कर दे तो माइनस are होता है। बट अब देखिए यहाँ पे रेडियस हमने यहाँ पे लिया है और ये हाइट, तो इसमें से कोई भी क्वांटिटी नेगेटिव नहीं होगी स्टूडेंट, है ना। जबकि हमें यहाँ पे इक्वेशन में h is equal to minus r मिल रहा है, तो हम क्या करते हैं कि इसका मॉड्यूलस लेते हैं, मतलब हाइट और रेडियस जो होगा उनका मॉड्यूलस क्या हो जाएगा सेम। इसका मतलब इसकी लेंथ और इसकी लेंथ क्या होगी, सेम होगी, क्योंकि यहाँ पे जब नेगेटिव भी दिख रहा है तो रेडियस कभी नेगेटिव नहीं होगा, तो वो पॉजिटिव होगा, मतलब हाइट और रेडियस ये दोनों के दोनों के दोनों टर्म सेम होने चाहिए।
तो ये जो वॉल्यूम का फॉर्मूला था, यहाँ पे हम एच के जगह अगर आर लिख ले, यहाँ पे एच के जगह माइनस are नहीं लिखेंगे क्योंकि एच और आर दोनों का मॉड्यूलस सेम है स्टूडेंट, है ना, वो कभी नेगेटिव नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे एच की वैल्यू हम क्या लिखते हैं, आर लिखते हैं। तो आर लिखने के बाद देखिए यहाँ पे वॉल्यूम कितना गिवन था क्वेश्चन में, ये था पाई ए क्यूब। अगर हम यहाँ पे पाई ए क्यूब लिख दे वॉल्यूम की जगह और यहाँ पे पाई ए आर क्यूब लिख दे, है ना, ये आर इंटू, तो इससे पाई और पाई कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो A cube is equal to R cube, मतलब आर की वैल्यू क्या मिल गई हमें, ए मिल गई, ठीक है। But R is equal to क्या था student, R is equal to H था, क्योंकि रेडियस और हाइट दोनों सेम थी, मतलब रेडियस और हाइट दोनों क्या हो जाएगी, सेम हो जाएगी। तो यही हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना था। बट हमने सिर्फ यहाँ पे एक चीज़ नहीं दिखाई, पिछले भी एग्जाम्पल में एक चीज़ नहीं दिखाई। यहाँ पे हमें एक्चुअली जो volume of, sorry surface area जो था वो क्या दिखाना था स्टूडेंट, मिनिमम दिखाना था। तो हम सरफेस एरिया मिनिमम दिखाने के लिए क्या करते हैं यहाँ पे कि जो डेरिवेटिव फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव था उसको फिर से डिफरेंशिएट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको अगर with respect to R differentiate कर दें तो यहाँ पे आर है ही नहीं, तो ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा, इस आर का डेरिवेटिव वन हो जाएगा स्टूडेंट, तो सिर्फ बचेगा क्या यहाँ पे टू पाई, ठीक है। तो यहाँ पे हमें कोई कंडीशन लगानी नहीं पड़ेगी क्योंकि ये टू are जो है वो प्योरली कांस्टेंट है और वो ग्रेटर देन जीरो होता है, पॉजिटिव होता है। अगर ये पॉजिटिव बन जाए तो ये सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, मिनिमम हो जाएगा for H is equal to R. तो उसके बाद हम ये वाला सॉल्व करते हैं। Okay sir, so this way we find the dimensions of a given cylindrical sheet when its area is given a minimum. Okay, uh, उसके बाद देखिए एक और example. The perimeter of a triangle is 10 centimeter. If one of the side is 4 centimeter, what are the other two sides of the triangle for this, for its maximum area? ठीक है, तो मैक्सिमम एरिया के लिए हमें यहाँ पे पेरीमीटर ऑफ अ ट्रायंगल तो गिवन है स्टूडेंट, उसकी वन साइड 4 सेंटीमीटर गिवन है और अदर टू साइड्स हमें यहाँ पे निकालनी है, जबकि उसका एरिया क्या हो जाए, मैक्सिमम हो जाए। तो इसको थोड़ा सा एग्जाम्पल जब भी आप पढ़ते हो तो उसको थोड़ा सा स्प्लिट करना पड़ेगा, मतलब उसके पार्ट पार्ट करने पड़ेगा और समझने पड़ेगी हर लाइन का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे पेरीमीटर ऑफ अ ट्रायंगल ये गिवन है स्टूडेंट 10 सेंटीमीटर, उसमें से वन साइड कितनी गिवन है, 4 centimetre. What are the other two sides, मतलब हमें ये वाला निकालना है, अदर टू साइड्स निकालना है, है ना, जब मैक्सिमम क्या होगा, एरिया गिवन होगा। तो हम यहाँ पे पेरीमीटर देखते हैं। पेरीमीटर मतलब क्या होता है कि ट्रायंगल के सभी साइड्स का एडिशन। तो पेरीमीटर is equal to यहाँ पे हो जाएगा A plus B plus C हो जाएगा student, okay, A plus B plus C. तो ये सभी साइड्स का एडिशन मतलब पेरीमीटर होता है। बट उसमें से एक साइड गिवन है, अगर हम ऐसे सोच लेते कि यहाँ पे C is equal to 4 है तो सी की वैल्यू मैंने 4 यहाँ पे रख दी, बट पेरीमीटर यहाँ पे 10 गिवन था तो यहाँ पे मैंने 10 रख दिया, तो A plus B is equal to 6 मिल गया। ओके, ये एक इक्वेशन मिल गया। अगर हम यहाँ पे ए को शिफ्ट कर दें तो बी की वैल्यू मिल जाएगी आपको 6 माइनस ए।
उसके बाद ये तो पेरीमीटर था। सेमी पेरीमीटर का मतलब क्या होता है? जो भी पेरीमीटर होगा उसका हाफ़ होगा। तो semi perimeter is equal to perimeter divided by two. Semi का मतलब हाफ़ होता है ना, तो पेरीमीटर का हाफ़ करेंगे हम। तो पेरीमीटर टेन था तो टेन का हाफ़ कितना हो जाता है? फाइव होता है। आपको हीरोन्स फार्मूला पता होगा एरिया ऑफ ट्रायंगल का, तो area of triangle is equal to होता है student under root of S, S minus A, S minus B, S minus C. ये सब स्कूल लेवल में आपने पढ़ा होगा ये फार्मूला, ठीक है। जहाँ पे एस क्या होता है? सेमी पेरीमीटर होता है, जिसकी वैल्यू हमें यहाँ पे फाइव निकाली है। तो एस के जगह मैं फाइव लिखता हूँ, यहाँ पे भी एस के जगह फाइव, एस के जगह फाइव और एस के जगह फाइव। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास ए, बी और सी की वैल्यू, जो ए की वैल्यू मैं एज it as it is लिखता हूँ, बी भी एज इट इज़ लिखता हूँ, बट सी की वैल्यू हमें यहाँ पे फोर गिवन थी स्टूडेंट, तो सी की वैल्यू जो हमने यहाँ पे फोर लिखी थी वो यहाँ पे फोर लिख देंगे, तो five minus four is equal to one हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम दोनों तरफ स्क्वायरिंग करते हैं, क्योंकि स्क्वायर रूट रख के जो हम डिफ्रेंशिएशन करते हैं वो थोड़ी सी दिक्कत आती है, तो हम क्या करेंगे उसको स्क्वायर रूट फ्री कर देंगे। तो दोनों तरफ स्क्वायर अगर लेते हैं तो स्क्वायर रूट निकल जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो बी की वैल्यू थी वो इन टर्म्स ऑफ ए लिख देंगे, तो सिक्स माइनस ए था, तो यहाँ पे बी की जगह अगर मैं सिक्स माइनस ए रख दूँ, बी की जगह सिक्स माइनस ए रख दूँ, तो एक्चुअली बाहर माइनस है, तो सिक्स माइनस ए अगर मैं यहाँ पे रखता हूँ तो ब्रैकेट ओपन करने के बाद ये माइनस सिक्स बनेगा और माइनस ऑफ माइनस क्या बन जाएगा, प्लस ए बन जाएगा। ओके, तो अभी देखिए ये जो एरिया ऑफ ट्रायंगल है वो in terms of A express किया है, तो इसी तरह से हमें फंक्शन को एक्सप्रेस करना होता है, कोई भी एक फंक्शन के फॉर्म में एक्सप्रेस करना होता है। तो यहाँ पे हमने ए के फॉर्म में इसको एक्सप्रेस कर लिया। उसके बाद इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देते, मतलब यहाँ पे माइनस वन होगा, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन लेने के बाद हमें ये वाला इक्वेशन मिलेगा स्टूडेंट। इसको फिर से सॉल्व करने के बाद मतलब इन दोनों का एडिशन जैसे लिया है हमने यहाँ पे, और यहाँ से मैंने माइनस साइन कॉमन ले लिया स्टूडेंट। माइनस कॉमन लेने के बाद यहाँ पे प्लस फाइव बन जाएगा, ठीक है। इन दोनों का एडिशन सिक्स से होगा, बट माइनस मैंने कॉमन ले लिया बाहर ये वाला, तो यहाँ पे माइनस सिक्स से होगा। यहाँ पे माइनस ए स्क्वायर था, माइनस मैंने कॉमन ले लिया तो ये प्लस ए स्क्वायर होगा। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ ए स्क्वायर का साइन माइनस था, इसलिए मैंने यहाँ पे माइनस का साइन कॉमन लिया, अदरवाइज आप ऐसे भी रख के सॉल्व कर सकते हो उसको, ठीक है। तो इसको हम अगर डिफ्रेंशिएट कर दे student with respect to a, तो देखिए क्या होता है, ये डेल्टा है विथ रिस्पेक्ट टू ए हम इसको डिफ्रेंशिएट करें तो इसको हमें कंपोजिट टाइप ट्रीट करना पड़ेगा, तो टू टाइम्स डेल्टा और यहाँ पे मिलेगा डेल्टा का derivative d delta by d A is equal to minus five, तो कांस्टेंट था स्टूडेंट, ए स्क्वायर का डेरिवेटिव ट्वाइस ए होगा, ए का डेरिवेटिव वन होगा तो one into minus six is equal to minus six, और ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव लिखने की जरूरत नहीं, वो जीरो होता है, ठीक है। आ, फिर से हम क्या करते हैं कि ये तो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव हो गया, अगर मैं इसको इक्वेशन नंबर वन दे दूँ तो फर्स्ट फॉर एक्सट्रीमम वैल्यू हमें फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जीरो लेना होता है। अगर हम इसकी वैल्यू जीरो लेते तो zero into two times delta ये क्या हो जाएगा, पूरा जीरो हो जाएगा स्टूडेंट। तो ये पूरा राइट साइड जो होगा इज इक्वल टू जीरो होगा। फिर से माइनस फाइव को अगर शिफ्ट कर दे तो twice A minus six is equal to zero मिल जाएगा। ओके, सो यहाँ से माइनस सिक्स को शिफ्ट कर दीजिए, ए की वैल्यू आपको थ्री मिल जाएगी यहाँ पे टू शिफ्ट करने के बाद ओके सो इस तरह से हमें ए की वैल्यू मिल गई स्टूडेंट अभी हमें यहाँ पे ए की वैल्यू निकालने के बाद बी की वैल्यू निकालनी, क्योंकि हमें यहाँ पे सिर्फ़ दो वैल्यूज़ निकालनी थी ए और बी की। तो ये वाला जो रिलेशन हमने यहाँ पे तैयार किया था b is equal to six minus a तो ए की वैल्यू अगर हम यहाँ पे थ्री रख दे तो b is equal to six minus three होगा student six minus three is equal to three मतलब बी की वैल्यू क्या हो जाएगी? थ्री होगी, ठीक है? तो जो two sides of a triangle होगी वो क्या हो जाएगी? थ्री और थ्री जब उसका एरिया क्या हो जाए मैक्सिमम। बट यहाँ पे एक चीज़ मैंने छोड़ी है स्टूडेंट, जो बेसिकली आपको जब भी एग्जाम्पल आप बोर्ड एग्जाम सॉल्व करते हो तो उस वक्त आपको लिखनी पड़ती है। कौन सी कौन सी एक टर्म हमने हमने यहाँ पे छोड़ दी कि ये फ़र्स्ट डेरिवेटिव जो हमने यहाँ पे निकाला था स्टूडेंट, इसका second derivative हमें यहाँ पे निकालना पड़ता है। ओके तो second derivative निकालने के बाद देखिए ये वाला मैक्सिमम है तो ऑलरेडी यहाँ पे माइनस साइन आके तो ये माइनस साइन तो यहाँ से गायब नहीं होगा, इसका कुछ तो भी डिफरेंशिएशन टू रहेगा, टू इंटू माइनस फाइव कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, माइनस टेन, माइनस टेन मतलब लेस देन क्या हो जाएगा, लेस देन जीरो हो जाएगा। अगर less than zero, minus ten जो है वो लेस देन जीरो हो गया, मतलब second derivative जो है वो लेस देन जीरो है, मतलब वो क्या जो फंक्शन होगा वो फंक्शन क्या हो जाएगा, मैक्सिमाइज, क्योंकि लेस देन जीरो होता है तब मैक्सिमाइज होता है। ओके तो यहाँ पे जो फंक्शन है वो एरिया ऑफ अ ट्रायंगल है, तो एरिया ऑफ अ ट्रायंगल क्या हो जाएगा स्टूडेंट, मैक्सिमम होगा। ओके सो इस तरह से हम उसका डायमेंशंस निकालते हैं। ओके स्टूडेंट, उसके बाद एक लास्ट एग्जाम्पल है स्टूडेंट, ये वाला एक देख लेते हैं हम। देखिए क्या है यहाँ पे कि a box with a square base is to have an open top, the surface area of the box is 192 square centimetre, what should be its dimension in order that the volume is larger. Okay तो यहाँ पे एक बॉक्स है जिसका स्क्वायर बेस है। देखिए ये जो बेस है वो स्क्वायर बताया है। स्क्वायर अगर बेस है तो अगर मैं इसकी साइड एक्स लेता हूँ तो चारों भी साइड एक्स हो जाएगी, ठीक है। तो ऊपर वाला ये वाला अगर स्क्वायर हो गया तो ये वाला भी ऊपर हो जाएगा, ऊपर वाला भी सेम इसी तरह से हो जाएगा। तो इसकी साइड अगर एक्स है तो ये भी एक्स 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 हो जाएगी। बट यहाँ पे इसकी हाइट नहीं बताई है स्टूडेंट, अगर हाइट कुछ अलग हो तो उसकी हाइट मतलब ये वाली लेंथ जो है वो इससे अलग हो सकती है। तो हमने यहाँ पे इसकी लेंथ समझी कि हाइट एच कंसिडर की, तो ये चारों भी साइड क्या हो जाएगी, वो हाइट जो है वो एच हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक्स जो लेंथ ऑफ बेस लिया है हमने यहाँ पे और H is equal to height लिया है। देखिए इसका जब सरफेस एरिया निकालते हैं हम तो नीचे वाला सरफेस और ऊपर वाला सरफेस दोनों सेम होगा स्टूडेंट, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे वाला और एन ओपन टॉप बोला है इन्होंने, एन ओपन टॉप मतलब ये टॉप जो है वो माइनस हो जाएगा, सिर्फ नीचे वाला एरिया लेना पड़ेगा। तो नीचे वाला एरिया कितना हो जाएगा इस स्क्वायर का, एक स्क्वायर होगा, इसलिए हमने यहाँ पे एक स्क्वायर लिया है। अब देखिए ये जो साइड वाले चारों चारों फेसेस है इसके, तो इस पहले फेस का देखिए जो आगे वाला दिख रहा है, इसका अगर एरिया निकालना है तो ये स्क्वायर बन गया है ना। तो यहाँ पे ये एक्स है और ये एच है, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, एच इंटू एक्स होगा। तो ये वाला एक फेस, बाजू वाला, उसके पीछे वाला और इस साइड वाला, तो ऐसे चारों भी फेसेस सेम हो गए, क्योंकि यहाँ पे एच एक्स है, यहाँ पे एच एक्स है, यहाँ पे एच एक्स होगा, यहाँ पे भी एच और एक्स होगा। ओके।
तो ये चारों फेसेस सेम हो गए स्टूडेंट, इसलिए इन चारों फेसेस का अगर हम एरिया निकालते हैं तो वो H x plus H x plus H x plus H x, four time H x होगा, तो उसका एडिशन हो जाएगा four H x. Okay, but यहाँ पे सरफेस एरिया हमें 192 गिवन है स्टूडेंट एग्जाम्पल में, तो हमने यहाँ पे 192 सब्सटीट्यूट किया। ओके, सो 192 रखने के बाद देखिए यहाँ पे क्या होता है कि इसको हम अगर सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करने के बाद x को हम यहाँ पे डिनोमिनेटर में लेते हैं और यहाँ फोर एच प्लस एक्स मिलता है, x को हम यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे, फोर को शिफ्ट कर देंगे, मतलब h को इन टर्म्स ऑफ x हमने यहाँ पे दिखाया है, तो h को इन टर्म्स ऑफ x हमने यहाँ पे लिखा है। अब क्या करते हैं, वॉल्यूम ऑफ द बॉक्स जो होगा, वॉल्यूम ऑफ द बॉक्स क्या होगा देखिए student, L into B into H, आपको ये फार्मूला पता है क्यूबॉइड का, तो यहाँ पे L और B जो है दोनों सेम है, x इंटू एक्स हो जाएगा, h तो h है, है ना, तो x इंटू एक्स इंटू क्या हो गया, h हो गया, x into x x square हो गया स्टूडेंट, और यहाँ पे h है, ठीक है। बट h की वैल्यू हमने ये निकाली हुई थी, ये वैल्यू वैल्यू हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देंगे। देखिए v को इन टर्म्स ऑफ x हमने एक्सप्रेस कर लिया है, एक्स स्क्वायर को अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ये वाला टर्म मिल जाता है। अब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे student with respect to x. X से अगर हम डिफ्रेंशिएट करते तो वन बाय फोर बाहर रहेगा और x का डेरिवेटिव वन होगा, तो one into one ninety two is equal to one ninety two. X cube का डेरिवेटिव हो जाएगा स्टूडेंट थ्री एक्स स्क्वायर, तो ये थ्री एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। सो हम इस, इसको इक्वेशन नंबर टू बोल देते हैं। अब देखिए क्या होता है यहाँ पे कि एक्सट्रीमम वैल्यूज, मतलब जो x की वैल्यू हमें यहाँ पे निकालनी है उसके लिए हमें फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जीरो लेना होता है, तो हमने ये वाला जीरो ले लिया। तो ये जीरो लेने के बाद देखिए क्या होता है कि फोर को अगर हम यहाँ पे शिफ्ट कर दे तो one ninety two minus three x square, तो इसको थोड़ा सा सॉल्व करना है स्टूडेंट, थ्री एक्स स्क्वायर को यहाँ पे शिफ्ट कर दो तो वो प्लस थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू 192 डिवाइडेड बाय थ्री मिलेगी, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमें यहाँ पे 64 मिलती है, इसको कैंसिल करने के बाद तो एक्स की वैल्यू प्लस माइनस एट मिलती है। जबकि ये लेंथ है स्टूडेंट तो ये नेगेटिव कभी नहीं होगा, तो हमें एक्स की वैल्यू पॉजिटिव कंसीडर करनी है यहाँ पे। तो अब हम क्या करते हैं देखिए कि x is equal to eight के लिए हम, तो यहाँ पे पहले वॉल्यूम को मैक्सिमाइज दिखाने के लिए क्या करते हैं यहाँ पे कि इस सेकेंड इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट कर देते हैं विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो यहाँ पे 192 का डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा और यहाँ पे डेरिवेटिव हो जाएगा स्टूडेंट माइनस का सिक्स एक्स। तो देखिए यहाँ पे जीरो और ये माइनस का सिक्स एक्स, तो वन बाय फोर तो बाहर था कांस्टेंट, तो ये हमने वन बाय फोर लिख दिया। इन दोनों का अगर मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं तो यहाँ पर जो क्वांटिटी मिलेगी, अब अगर हम यहाँ पे x की वैल्यू एट भी रख दे, एट भी रख दे तो ये पूरी की पूरी क्वांटिटी जो है वो नेगेटिव मिलेगी, मतलब लेस देन जीरो होगी। तो जो वॉल्यूम होगा वो क्या हो जाएगा, मैक्सिमम होगा जब x is equal to क्या मिलेगा आपको, एट मिलेगा, ठीक है। बेसिकली मुझे यहाँ पे ऐसे लिखना था minus six x divided by four और x की वैल्यू यहाँ पे एट रखनी थी स्टूडेंट, तो एट तो ये टू टाइम्स कैंसिल हो जाएगा तो ये माइनस का ट्वेल्व मिलेगा जो लेस देन जीरो होगा। तो वॉल्यूम मैक्सिमम होगा जब x is equal to eight है। ओके, तो अब हम x is equal to eight जो वैल्यू है वो इस इक्वेशन में रखते हैं, कौन से इक्वेशन में, ये। तो यहाँ से अगर हम एट रख दे तो हमें यहाँ पे h की वैल्यू मिल जाती है स्टूडेंट, तो h की वैल्यू हमें यहाँ पे क्या मिल गई, फोर मिल गई। तो ये कैलकुलेशन पार्ट है, आपको समझ में आ जाएगा। ओके, तो इस तरह से हमें हाइट जो है वो फोर सेंटीमीटर मिलती है और जो साइड ऑफ द बेस है वो क्या मिला हमें यहाँ पे एट मिला है, मतलब ये जो साइड है ना इसकी बेस की वो क्या मिलता है हमें यहाँ पे एट सेंटीमीटर मिलता है। ओके स्टूडेंट, सो इस तरह से हम second derivative test का यूज़ करके एग्जाम्पल सॉल्व कर सकते हैं। ओके सो बाकी कुछ और एग्जाम्पल है वो देखते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you.